anamayam के सभी दर्शकों को सादर प्रणाम। दर्शकों ने मुझसे पूछा है कि शराब पीने के बाद अगले दिन सुबह हैंगओवर होता है, उसका क्या इलाज है। रात को शराब पीने के बाद जब सुबह उठते हैं तो सिर में बुरी तरह से दर्द रहता है, हथौड़े बजते हैं, हाथ पैरों में दर्द रहता है, थकान रहती है, उठने का मन नहीं करता, शरीर टूटा टूटा रहता है, जी मिचलाता है, उल्टी आती है, मेमोरी लॉस हो जाती है, पता ही नहीं कि रात को क्या हुआ है, और कंसंट्रेशन का लॉस हो जाता है। ये सब हैंगओवर के लक्षण हैं। तो हैंगओवर के सबसे पहले कारण जान लेते हैं। शराब पीने के बाद जो alcohol है वो है हमारी बॉडी में जाकर पानी को पूरी तरह से अब्जॉर्ब करना शुरू कर देता है, जिससे डिहाइड्रेशन हो जाती है। तो एक कारण डिहाइड्रेशन भी है। दूसरा कारण, इस डिहाइड्रेशन की वजह से इलेक्ट्रोलाइट इंबैलेंस हो जाते हैं, जिसकी वजह से भी हैंगओवर हो जाता है। तीसरा कारण, शराब पीने के बाद जिस स्टेज पर नींद में हमें जाना चाहिए था उस स्टेज पर हम नहीं जा पाते हैं और इस स्लीप डिसऑर्डर की वजह से भी हैंगओवर हो जाता है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इलेक्ट्रोलाइट इंबैलेंस हो जाता है, जिसकी वजह से ब्लड शुगर काफ़ी हद तक लो हो जाती है और एक कारण ब्लड शुगर का लो होना भी होता है। Alcohol इंटेस्टाइन में जाने के बाद एक केमिकल रिएक्शन शुरू कर देता है, जिसकी वजह से गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल प्रॉब्लम्स शुरू हो जाती हैं। तो यह भी एक कारण होता है हैंगओवर का। इस हैंगओवर को ठीक करने के लिए लोग तरह-तरह की दवाइयाँ लेते हैं, जैसे एस्पिरिन है, पीसीएम है, आइबुप्रोफेन है। इन दवाइयों की वजह से किडनी और लीवर में घातक बीमारियां पनपनी शुरू हो जाती हैं और गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल प्रॉब्लम्स को ठीक करने के बजाय ये उन्हें और ट्रिगर कर देती हैं, जिनकी वजह से प्रॉब्लम्स और भी बढ़ सकती हैं। तो आज जानते हैं कि इस हैंगओवर को ठीक करने के लिए हमें कौन से घरेलू नुस्खे अपनाने चाहिए। सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण इलाज यह है कि हम शराब पिए ही ना, और यदि किसी वजह से पीनी भी पड़े तो रिस्पॉन्सिबली पिए, कम पिए। दूसरा, बॉडी में पानी की कमी ना होने दें। 30 एम एल शराब के लिए हमें 1 लीटर पानी की ज़रूरत पड़ती है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आप किस तरह से शराब को अपने शरीर के अंदर पचा रहे हैं। लोग पानी का बिल्कुल ही इस्तेमाल नहीं करते हैं, जिसकी वजह से हैंगओवर बहुत ज़्यादा हो जाता है। इसलिए जब भी किसी वजह से शराब पीनी पड़े तो पानी का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें। दूसरा, स्टमक लाइनिंग करने के बाद ही शराब पिएं। खाली पेट कभी भी शराब नहीं पीनी चाहिए। शराब यदि पीनी पड़ रही है तो स्टमक लाइनिंग कम से कम आधा पेट खाना खाने के बाद ही शराब पिएं। शराब पीने के बाद भी पूरी तरह से शरीर के अंदर पानी की कमी ना होने दें और पानी खूब पिएं। इससे क्या होगा कि आपके शरीर के अंदर जो इंटॉक्सिकेशन शराब की वजह से बनता चला जा रहा है वो यूरिन के जरिए रात भर में बाहर निकल जाएगा। इन सब के लिए एक घरेलू नुस्खा। रात को शराब पीने के बाद जब सुबह आप उठते हैं तो दो गिलास पानी को उबलने के लिए रख दें। उसमें एक से दो चम्मच शहद मिलाएं, एक नींबू निचोड़ें और उसे अच्छी तरह से मिला लें। फिर उस पानी को सिप सिप करके चाय की तरह कंज्यूम करें। इससे हैंगओवर बहुत ही जल्दी ठीक होता है। साथ ही साथ एक हेल्दी ब्रेकफास्ट करें, पेट को खाली ना रखें, न्यूट्रिशियस ब्रेकफास्ट का सेवन करें, इससे भी हैंगओवर जल्दी से ठीक हो जाता है। देखिए, मैं तो यही कहूँगा कि शराब कोई अच्छी चीज़ नहीं है। शराब का सेवन हमें नहीं करना चाहिए। इसकी वजह से अन्य बहुत सारी समस्याएं साथ में हमें आ जाती हैं। और जो लोग शराब का सेवन करते हैं, इस तरह के हैंगओवर को देखकर वो खुद ही कहते हैं कि मैंने शराब क्यों पी, मुझे शराब नहीं पीनी चाहिए। तो मैं यह आशा करता हूं कि इस शराब से आप लोग तौबा करेंगे, शराब को छोड़ेंगे। आने वाली वीडियोज़ में आपसे फिर मिलता हूं, तब तक के लिए सादर प्रणाम, आरोग्यवान भवतु।